जय श्री राम भक्तों भक्तों, आज हम आपको हम अपना अनुभव बताने जा रहे हैं और इस तरह से नाम जप अगर आप करेंगे तो निश्चित ही आपकी सभी समस्याएँ ख़त्म कर देगा ये नाम जप केवल एक घंटे में। और हम हम ही नहीं, हमने जिसको भी ये बताया है उन सब का अनुभव है ये। अद्भुत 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 चमत्कार करता है, पहले दिन से ही असर करता है। इससे क्या-क्या लाभ होंगे ये जान लीजिए पहले। आपके शरीर में कोई दर्द है, कोई तकलीफ है, चाहे वो किसी भी प्रकार की कोई ब्लॉकेज है, सिर में दर्द है, या फिर किसी अंग में परेशानी है कोई, या फिर डिप्रेशन है, मानसिक परेशानी है, तो वो सब दूर होंगी। कोई ब्लॉकेज हो जाती है वो भी खुलेगी शरीर में, हार्ट की प्रॉब्लम है वो भी ठीक होगी, बीपी की प्रॉब्लम है वो भी ठीक होगी, हर तरह की बीमारी को ये ठीक करता है। और आप जो है ध्यान में उतर पाएंगे, समाधि तक पहुंच जाएंगे अगर आपने ये निरंतरता से अभ्यास कर लिया तो। और तुरंत ही आदमी समाधि में चला जाता है एक घंटे में, अगर आपने लगातार एक घंटा कर लिया तो। और इससे आपकी सुषुम्ना नाड़ी खुलेगी, इससे आपके सारे के सारे चक्र जागृत होंगे, आपकी शक्ति, आपकी ऊर्जा ऊपर उठेगी, ऊपर उठ के ऊपर जाएगी वो तो आपके सारे चक्रों को जगाएगी और चक्रों को जगा के आज्ञा चक्र में ऊपर जाएगी, आज्ञा चक्र से सहस्रार में जाएगी। आपको परम प्रकाश के दर्शन होंगे, परमात्मा के दर्शन होंगे। मतलब कहने का ये है कि एड़ी से लेकर चोटी तक की सभी बीमारियां, सभी समस्याएं इस भौतिक शरीर की दूर कर देगा और आपके किस्मत को जगा देगा ये नाम जप का अनुभव। ये अनुभव है, देखो हम तो ये स्वयं करते ही करते हैं और भी कई तरीके हम अपनाते हैं, लेकिन ये तरीका हमारा बेस्ट तरीका है। इसको तो हम ज़रूर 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 करते हैं दिन में कई बार। तो करना क्या है, आप जब भी प्रातःकाल इसको करें एक घंटा प्रतिदिन, तो एक घंटे में शुरू वाले दिन से ही ये इफेक्ट दिखाएगा। सबसे पहले जब आप उठें, उठ करके पहले तो थोड़ा सा आप अपनी बॉडी को स्ट्रेच करें ताकि आपको आलस ना आए, क्योंकि बहुत से ऐसे व्यक्ति होते हैं जिनके कमेंट आते हैं हम ब्रह्म मुहूर्त में उठते तो हैं, नाम जप करने बैठते, लेकिन नींद आ जाती है। वो इसलिए आ जाती है कि आपकी जो है ना वो ऊर्जा बॉडी में मतलब उस तरह से रेडी नहीं करते हो, क्योंकि उसमें आलस होता है। आलस जब भी जाएगा जब थोड़ी सी आप कोई भी एक्सरसाइज आती हो, स्ट्रेचिंग कर ले, थोड़ा सा जंपिंग कर ले, थोड़ा सा अपने हाथ पैरों को स्ट्रेच कर ले पाँच दस दस मिनट के लिए। फिर उसके बाद आप एक जगह बैठ जाएं। बैठ करके आपको क्या करना है, जो हम बताते हैं कि आपको प्राण जप करना है, बहुत से वीडियो में बता चुके हैं, लेकिन आज जो प्राण जप बताएंगे उसका तरीका अलग है करने का।
तो आपको 24 मिनट तक लगातार ऐसा करना है। कितनी देर तक? 24 मिनट तक। 24 मिनट में होती है एक घड़ी। एक घड़ी तक आपको क्या करना है? सबसे पहले आपको अपनी लंबी सांस लेनी है और लंबी सांस छोड़नी है। आंखें बंद रखनी है, बिल्कुल सीधा बैठ जाना है। लंबी सांस मतलब आवाज़ आपको आनी चाहिए ऐसे, इस तरह से जोर से आवाज़ आपको स्पष्ट सुनाई देनी चाहिए। आपका ध्यान बिल्कुल आपकी सांस आ रही है, जा रही है, आ रही है, जा रही है। आप मान लो एक मिनट ऐसे लंबी गहरी सांस ली, थक गए तो एक सांस आप मतलब रोक दो, फिर दोबारा शुरू कर दो। ऐसे ही मतलब करते रहो, करते रहो, करते रहो। छः मिनट लगातार कर लो। छः मिनट के बाद थक जाओ, रुक जाओ, फिर करो। हम तो लगातार बीस मिनट कंटिन्यू कर देते हैं, लेकिन जो नए साधक हैं वो शायद ना कर पाए। तो जब आपकी ऐसे करते करते लंबी गहरी सांस लेते रहोगे, छोड़ते रहोगे, लेते रहोगे, छोड़ते रहोगे, तो जब बीस मिनट हो जाएंगे जब आपको रुक जाना है। इससे क्या होगा, देखो भक्तों, जैसे दो पत्थरों का आपस में घर्षण करते हो आप तो उनसे चिंगारी निकलती है, निकलती है ना। अब आपकी श्वासों को आप जितनी ज़्यादा तेज़ी से घर्षण करोगे तो आती जाती श्वास का जितना तेज़ी से घर्षण होगा तो वो अग्नि प्रज्वलित होती है। आपके आज्ञा चक्र में भी आपको तुरंत ही प्रकाश दिखाई दे सकता है इससे, क्योंकि ज़्यादा घर्षण कर रहे हो आप सांसों का तेज़ी से तो वो अग्नि प्रज्वलित होगी, प्रज्वलित हो गई तो वो आपको दिखाई देगी। इससे क्या होगा, आपके दो जो दो नाड़ियाँ ईड़ा पिंगला, ये जब दोनों चालू हो जाती हैं तो फिर ये जब दोनों चालू हो जाती है तो फिर सुषुम्ना नाड़ी भी चालू हो जाती है। सुषुम्ना नाड़ी चालू हो गई तो आपके ऊपर की तरफ वो शक्ति, वो ऊर्जा प्रभावित होगी। आपकी कुंडलिनी शक्ति से जो प्राणवायु ऊपर उठ के जाती है वो सारी शक्ति को ऊपर खींच के ले जाएगी। बार बार आप घर्षण कर रहे हो तेजी से, तेजी से, तेजी से। आपके शरीर में कोई ब्लॉकेज है वो उसी समय उस ब्लॉकेज को खोलेगी। जब 20 मिनट हो जाएंगी ना, ये अभ्यास जरूर करना आप। आप रुक जाओगे, रुकने के बाद आपको अद्भुत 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 चमत्कारी महसूस होगा कुछ परिणाम। मतलब क्या महसूस होगा, आप जैसे रुकोगे तो सांस रुक जाएगी आपकी, आपको मतलब रोकनी नहीं पड़ेगी, खुद ही रुक जाती है अगर 20 मिनट लगातार कर लिया तो। तो आपको एकदम से ऐसे लगेगा कि मेरी बॉडी में एक कोई अद्भुत शक्ति प्रभावित हो रही है। सन सन की आवाज आएगी आपको पूरे शरीर में ऐसे जाती हुई, हर अंग अंग में, हर कण कण में बॉडी के। और आपको ऐसा महसूस होगा कि आपके का शरीर का एक एक अंग स्थिर हो गया है। मतलब ऐसे जैसे हो जाता है ना, सुन हो जाता है, ऐसे होने लगेगा। डरने की कोई बात नहीं है, लेकिन मतलब जैसा हो उसको होने देना। उसके बाद आपको थोड़ी सी देर में जब वो सारे शरीर में वो जो प्राण ऊर्जा है वो पूरे शरीर में लहर दौड़ जाएगी तो आपके अंग के हर बॉडी के पार्ट को साफ करेगी।
तो ऐसा आपको हो सकता है एक मिनट आपके साथ हो, दो मिनट हो, तीन मिनट हो, पाँच मिनट हो, कि सबकी अपनी अलग है। फिर अपने आप जब आपको सांस आने लगे तो आप सांस लेने लग जाना और उसके बाद आप अपने आज्ञा चक्र पे अपना ध्यान रखें, अगर कोई ध्यान करता है तो, नहीं तो ये प्रोसेस आप फिर दोबारा फिर कर सकते हैं। अगर प्रोसेस दोबारा नहीं करना तो आज्ञा चक्र में ध्यान लगाएं और फिर अपनी नॉर्मल आती जाती सांसों के ऊपर ध्यान रखें और अपने नज़र मतलब अंदर से अपनी आंखें आज्ञा चक्र पे रखें। तो आप एक घंटा लगातार आपको ऐसे करना है, उठना नहीं है बीस मिनट करके। फिर आपको मतलब नॉर्मल सांसों पे ध्यान रखें या आप ध्यान लगाना चाहते हैं तो ध्यान लगाएं, तो आप तुरंत ही गहरे ध्यान में उतर पाएंगे। ऐसा आप करके देख लें, पहले दिन से ही आपको रिजल्ट मिलेगा और इससे आपकी हर मनोकामना पूरी होने लगेगी, क्योंकि वो शक्ति जाग गई तो जो चाहेंगे वो आपको चाहते ही मिलेगा बिना मांगे ही। बाकी भक्तों हम बताते हैं लेकिन आप करते नहीं हो, आप करें और हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताएं कि किसको क्या अनुभव हुआ, क्योंकि ये छोटी मोटी हमने आपको साधना नहीं बताई है, ये योगिक लोग करते हैं इसको, योगिक साधना है, योगिक तरीका है ये, इसको आप अपनाएं और अपने जीवन को बदलें। अब हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय श्री राम भक्त।